नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Rahul Sagar है और स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel study with Rahul Sagar में। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज का अपना वीडियो वीडियो नंबर फाइव, जिसमें हमने आ, क्या है, जिसमें हम ये जो himanshi mam की जो pedagogy वाली क्लास नोट्स की बुक है उसको कवर कर रहे हैं। आ, जो हमने आ, जो पहले चार वीडियोस बनाई हैं उसमें हमने क्या-क्या कवर किया है हम उसके बारे में बात कर लेते हैं पहले। आ, जिसमें हमने साइकोलॉजी की फर्स्ट यूनिट को कंप्लीट किया है और यूनिट सेकंड जो है वो हमने स्टार्ट कर दी है। जो यूनिट सेकंड की क्या है वो है childdevelopment से रिलेटेड, जो किसी भी टीचिंग एग्ज़ाम में आ, मतलब पूछी ही जाती है अक्सर। इससे आ, दो तीन से दो या तीन से तीन क्वेश्चन बन ही जाते हैं किसी भी टीचिंग एग्ज़ाम में। तो ये जो यूनिट है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ठीक, आ, बात कर लेते हैं हमने जो पहले पढ़ा था वो क्या-क्या था। यूनिट फर्स्ट हमने कंप्लीट कर दी है और उसके बाद unit first psychology, what is psychology के बारे में हमने जाना, साइकोलॉजी क्या है। ठीक, उसके बाद हमने जाना था कि ये जो आ, कुछ मेथड्स ऑफ साइकोलॉजी हैं उनके बारे में जाना था, कुछ डेफिनेशंस जो साइकोलॉजी के बारे में दी हैं उनको जाना है। मेथड्स ऑफ साइकोलॉजी को मतलब जो साइकोलॉजी के मेथड्स हैं उनको कितने भागों में बांटा है उसके बारे में जाना, और ये सारी डिटेल में हमने जो मेथड्स हैं उनको डिटेल में समझा है, बहुत ही प्यार से समझाया गया है वहाँ पर। अगर आपने अब तक वो वीडियो नहीं देखी तो प्लीज़ जाकर देखिए, तभी आप जो आगे का जो प्रोसेस है, आगे की जो क्लासेस हैं उनको आप आसानी से समझ पाएंगे। ठीक है, उसके बाद हमने कवर किए हैं schools of psychology, जो सात से आठ हैं करीबन, जिनको हमने बहुत ही डिटेल में बहुत ही प्यार से समझाया है, आप उनको देख सकते हैं। ठीक, जैसे आ, ये स्कूल्स हैं स्ट्रक्चरलिज्म, फंक्शनलिज्म, साइको एनालिसिस, और जो साइको एनालिसिस ये जो सिगमंड फ्रायड की जो थ्योरी है, आ, ये जो आ, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और किसी भी एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, आ, खासकर टीचिंग के, आ, उसमें ये अक्सर पूछी ही जाती है, इससे एक ना एक क्वेश्चन बन ही जाता है। बिहेवियरिज्म, ठीक, गेस्टाल्टवाद, कॉग्निटिविज्म, ह्यूमनिज्म, कंस्ट्रक्टिविज्म, ठीक, इसके बारे में जाना है। उसके बाद हमने जो childdevelopment की सेकेंड यूनिट है उसको हमने बहुत ही प्यार से समझाया है, आ, जो हमने पढ़ा था जिसमें कॉन्सेप्ट ऑफ childdevelopment, कुछ general stages of childdevelopment के बारे में जाना है, आ, कुछ डेफिनेशंस पढ़ी हैं और डेवलपमेंट और ग्रोथ में क्या डिफरेंस है उसके बारे में भी हमने पढ़ा है। आ, कुछ मेजर काइंड्स ऑफ डेवलपमेंट है जैसे फिजिकल, कॉग्निटिव, सोशल और इमोशनल, इनके बारे में बहुत ही प्यार से समझाया गया है, वहाँ पर डिटेल में समझाया गया है और बहुत ही ट्रिकी वे में। ठीक, physical development, cognitive development, social और इमोशनल, इनको जो है चारों को डिटेल में भी वहाँ पर एक्सप्लेन किया है, वहाँ पर आप जाकर देख सकते हैं जो पहले हमने वीडियोस बनाई हैं। ठीक, उसके बाद हमने डेवलपमेंट को और ग्रोथ को एक बहुत ही सिंपल वे में और एक विस्तार से, मतलब एक तरीके से विस्तार का विस्तार जो रूप है उनका, उन इनमें जो है डेवलपमेंट और ग्रोथ में क्या-क्या चीज़ें आती हैं उनको शामिल किया है।
ये भी हम पढ़ चुके हैं। उसके बाद जो डिफरेंस है ग्रोथ और डेवलपमेंट का उसको भी पढ़ चुके हैं। नेचर ऑफ डेवलपमेंट और कुछ डेवलपमेंटल टेक्निक्स है उनके बारे में भी हमने जान लिया है। और उसके बाद जो हम आगे पढ़ने वाले हैं, जो आज की वीडियो में जो पढ़ने वाले हैं वो है ये the factors affecting stages of development. क्या जो डेवलपमेंट की स्टेज को क्या क्या फैक्टर्स हैं, क्या क्या तत्व हैं जो अफेक्ट करते हैं डेवलपमेंट को, उनके बारे में जानने वाले हैं। Nature versus nurture debate debate जिस इसके बारे में जानेंगे। हेरिडिटी और डेवलपमेंट क्या है इसके बारे में डिटेल में समझेंगे। और जो हेरिडिटी है वो किससे रिलेट करती है उसके बारे में भी हम जानेंगे, ठीक। और बात करते हैं इन्वायरमेंट की, इन्वायरमेंट को भी हम यहाँ पर अच्छे से समझेंगे। उसके बाद जो है हम अगले मतलब अगले चैप्टर की तरफ रुक लेंगे अगली वाली क्लास में। जो अब हाँ यहाँ तो मतलब जिस इस video में जो हम कवर करने वाले हैं वो यहाँ से लेकर factors affecting stages of development से लेकर यहाँ तक स्कूल एजुकेशन तक, ठीक। उसके आगे का हम आगे के आने वाली वीडियोस में कवर करेंगे, ठीक। तो गाइस मेरी आप सभी से यह रिक्वेस्ट है कि आ, वीडियो को शुरुआत करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि जो हमारी आने वाली वीडियोज़ हैं, चाहे वो किसी भी एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हम वीडियो बनाते हों, उनसे उनको आप आसानी से देख सकें और उनको जो है एंजॉय कर सकें और उनका कुछ ना कुछ आप लाभ ले सकें। तो गाइज़ आपको यही रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। तो चलिए शुरू का शुरू करते हैं आज की अपनी वीडियो को। तो गाइज़ शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो जो क्या है जिसमें हम ये पढ़ेंगे factors affecting stages of development, मतलब विकास को वो कौन-कौन से तत्व हैं, वो कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो <clears throat> विकास को क्या करते हैं, प्रभाव प्रभाव डालते हैं विकास पर, ठीक। तो ये टू मेन कैटेगरीज हैं इनकी, जो है जो फैक्टर्स विकास को प्रभावित करते हैं उनको जो है दो मेन कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। एक है क्या, हेरिडिटी, एक है एनवायरनमेंट। हेरिडिटी को नेचर भी कहते हैं और एनवायरनमेंट को नर्चर भी कहा जाता है। हेरिडिटी मीन्स जिसे हिंदी में हम आनुवंशिकता कहते हैं और या फिर जिसे वंशानुक्रम भी कह सकते हैं। और नेचर को हम आप जैसे आप सभी जानते हैं कि नेचर को प्रकृति कहा जाता है हिंदी में, ठीक। और एनवायरनमेंट को पर्यावरण कहा जाता है और नर्चर को पोषण, ठीक। क्या the factors affecting stage of development two main categories हैं, हेरिडिटी और एनवायरनमेंट, ठीक। हेरिडिटी को हम नेचर से नेचर से रिलेट करते हैं और एनवायरनमेंट को नर्चर से, ठीक। तो जो डेवलपमेंट है, development is a result of मतलब हेरिडिटी और एनवायरनमेंट दोनों का मिक्सअप है एक तरीके से। डेवलपमेंट क्या है, हेरिडिटी और एनवायरनमेंट। हाँ, हेरिडिटी क्या है, हेरिडिटी जो आ, एक बच्चे को अपने माँ बाप से जो विरासत में गुण मिल जाते हैं उनको क्या कहा जाता है, वो कहलाते हैं हेरिडिटी, हमारी आनुवंशिकता कहलाती है। एनवायरनमेंट जो हमारे आसपास का चारों ओर का जो एक तरीके से वातावरण है वो एनवायरनमेंट में शामिल होता है, ठीक।
बात करते हैं हेरिडिटी और एनवायरनमेंट की। हेरिडिटी क्या है? हेरिडिटी है फिक्स्ड। हेरिडिटी इसे स्टैटिक भी कहते हैं। स्टैटिक के, स्टैटिक का कहने का मतलब है कि ये जो है स्थिर है, ठीक। हेरिडिटी जो है वो है स्टैटिक, फिक्स्ड है एक तरीके से। स्टैटिक का कहने का मतलब है कि हेरिडिटी को चेंज नहीं किया जा सकता, हेरिडिटी को चेंज नहीं किया जा सकता, इसमें जो है बदलाव लाना संभव नहीं है, क्योंकि हेरिडिटी जो है वो वो सभी गुण हैं जो हमें अपने माँ बाप से मिलते हैं। जैसे आ, बोल सकते हैं एक तरीके से माँ बाप से मिले हुए गुण, जैसे एक तरीके से माँ बाप का रंग, रूप, या फिर एक तरीके से माँ बाप की हाइट वगैरह, और उनका आइज़ का कलर, मतलब ये सभी चीज़ें जो हैं वो क्या है, वो स्टैटिक हैं, ये फिक्स्ड हैं, मतलब इनको क्या है हम चेंज नहीं कर सकते। ये क्या है, ये सभी चीज़ें हेरिडिटी से रिलेट करती हैं और इनको हम चेंज नहीं कर सकते। बट एनवायरनमेंट, जो हमारे आसपास का वातावरण है, हम उसको चेंज कर सकते हैं। वो कैसा है, वो है डायनामिक। डायनामिक का कहने का मतलब है कि ये चेंजेबल है, ये एक तरीके से गतिशील प्रक्रिया है। एनवायरनमेंट जो है इस जिसमें हम बदलाव ला सकते हैं। जैसे मानकर चलिए कि पहले जो एक व्यक्ति था, पहले गाँव में रहता था, उसने कुछ दिन बाद जो है वो शहर में शिफ्ट हो गया, तो क्या है उसने जो है अपना एनवायरनमेंट चेंज कर दिया। कैसे? क्योंकि पहले वो गाँव के एनवायरनमेंट एनवायरनमेंट में रहता था, उसके बाद उसने क्या किया, वो शहर के वातावरण को उसने अपना लिया। तो ये क्या है, हमारा जो एनवायरनमेंट है वो जो हमारे आसपास की चीज़ें हैं वो सभी एनवायरनमेंट के अंतर्गत आती हैं और ये जो है चेंजेबल है, ये एक तरीके से डायनामिक है। बट हेरिडिटी की बात करें तो हेरिडिटी जो है वो एक फिक्स्ड, एक फिक्स्ड एलिमेंट है और स्टैटिक है, मतलब इसको जो है चेंज नहीं किया जा सकता, ठीक है। नेचर वर्सेस नर्चर, ये नेचर और नर्चर डिबेट क्या है? Nature nurture, nature means genes and and heredity factors, मतलब जो हमें गुण या फिर जो फैक्टर्स जो हमारे अपने माँ बाप से मिलते हैं वो सभी क्या है, वो सभी जीन्स और हेरिडिटी फैक्टर्स ये क्या है, वो नेचर के अंतर्गत आते हैं। जो जो फिजिकल अपीयरेंस है, मतलब जो हमारे फिजिक में दिखते हैं, हमारे शारीरिक बनावट में दिखते हैं, वो सभी क्या है, वो हेरिडिटी हेरिडिटी से जुड़े हुए हैं, हमारी आनुवंशिकता से जुड़े हुए हैं, ठीक। पर्सनैलिटी कैरेक्टरिस्टिक्स, जो हमारी पर्सनैलिटी में जो शो ऑफ शो करते हैं वो क्या है, वो सभी नेचर के अंतर्गत आते हैं, मतलब कि हेरिडिटी के अंतर्गत आते हैं। मतलब एक तरीके से बोल सकते हैं कि जो हमें आ, आ, जो माँ बाप के गुण एक तरीके से ट्रांसफ़र होकर एक बच्चे में चले जाते हैं, वो सभी क्या है, हेरिडिटी है, वो सभी क्या है, नेचर है। नर्चर की बात करें तो एनवायरमेंटल वेरिएबल्स, जो सभी जो हमारे आसपास का वातावरण, हमारे आसपास का रहन सहन, खान पीन, जो कल्चर है, वो सभी क्या है, वो सभी जो है नर्चर के अंतर्गत शामिल किया जाएगा, हमारे एनवायरनमेंट में शामिल किया जाएगा, हमारे वातावरण में शामिल किया जाएगा। चाइल्डहुड एक्सपीरियंस, जो बच्चा अपने बचपन में, जो एक व्यक्ति अपने बचपन के एक्सपीरियंसेस एक्सपीरियंसेस लेता है, वो क्या है, चाहे वो किसी भी चीज़ से जुड़े हुए हों, वो क्या करेगा, वो अपने एनवायरनमेंट में तो रहकर कुछ चीज़ कुछ चीज़ें सीखेगा, किसी चीज़ के बारे में जानेगा। तो ये क्या है, वो एनवायरनमेंट के अंतर्गत शामिल किया जाएगा, चाहे वो किसी भी चीज़ से रिलेटेड हो, स्कूल हो, एजुकेशन हो, वो क्या है, वो एक तरीके से एनवायरनमेंट प्रोवाइड करा रहे हैं। नेबरहुड नेबर हो गया, नेबर्स हो गए, जैसे जो हमारा पड़ोस का माहौल है, उस तरीके से बच्चा क्या है आ, वो वो एनवायरनमेंट में शामिल होते हैं, ठीक। सोशल रिलेशनशिप, बच्चा जो है किस तरीके के समाज में रह रहा है और किस तरीके से उसके रिलेशनशिप है, वो क्या वैल्यूज़ अडेप्ट कर रहा है वहाँ से और क्या एक्सपीरियंसेस को वहाँ पर वो फॉलो कर रहा है, वो क्या है, वो सभी क्या है, वो सबके वो किसके अंतर्गत आएंगे, वो आएंगे एनवायरनमेंट के अंतर्गत। जो हमारा कल्चर है, जिस जैसे कि त्यौहार वगैरह हो गए या फिर और वैल्यूज़ हो गई, जैसे जिस तरीके एक तरीके से मंदिर जाना या फिर कोई त्यौहार मनाना, ये सभी क्या है, ये हमारे एनवायरनमेंट है। इसको एक तरीके से हम चेंज कर सकते हैं, बट जो हमारी हेरिडिटी से मिले हुए गुण हैं वो उन सभी को चेंज नहीं किया जा सकता। हेरिडिटी से मिले हुए गुण जैसे हमारे हाइट, वेट, सेज, साइप में कलर, सेज, साइप और आदि में जो चेंज होना है, मतलब ये जो सभी गुण मिलते हैं हमें, हाइट का हो गया, वेट हो गया, या फिर हमारा जो फिजिकल अपीयरेंस होता है, जो हमारे हमारे शरीर में दिखने वाली जो चीज़ें हैं वो क्या है, वो सभी हेरिडिटी में शामिल होंगी। और जो हमारे इन्वायरमेंट, जो हमारे आसपास का जो वातावरण है, वो सभी इन्वायरमेंट में शामिल होगा। बात कर लेते हैं हेरिडिटी को डिटेल में जानने की। तो the father of heredity, father of heredity कौन है, वो है जॉन ग्रेगर मेंडल को कहा जाता है। किसे कहा जाता है father of heredity? John Gregor Mendel को। हेरिडिटी की बात करें तो फिजिकल स्ट्रक्चर मतलब हमारा फिजिकल स्ट्रक्चर मतलब हमारे एक बच्चे की ग्रोथ, जैसे फिजिकल स्ट्रक्चर, शारीरिक जो बनावट है एक बच्चे की, किस तरीके की आंखें हैं, किस तरीके का फेस है, किस तरीके की हाइट है, कि, कितना वेट है, ये सब क्या है, ये एक बच्चे का फिजिकल स्ट्रक्चर में शामिल है। ठीक, सेक्स डिफरेंस, सेक्स डिफरेंस मतलब एक बच्चा मेल है या फीमेल है, ये सभी क्या है, ये सभी जो है हेरिडिटी से मिले हुए गुण हैं। सेक्स डिफरेंस मतलब एक बच्चा जो है जो मेल मेल पैदा हुआ है और एक बच्ची जो है मेल पैदा हुई, फीमेल पैदा हुई है, तो वो क्या है, वो हेरिड हेरिडिटी से मिले हुए गुण हैं, जो बच्चा जिसका परिणाम है क्या, मेल और फीमेल। सेक्स डिफरेंस भी क्या है, the result of heredity. Emotions, एक बच्चे में जो इमोशंस होते हैं, जैसे इमोशंस मतलब क्रोध, गुस्सा, मतलब एंगर, एक तरीके से भय या फिर लव, स्नेह जो है, हंसना रोना, ये सभी क्या है, ये एक तरीके से इमोशंस हैं। और ये किससे प्राप्त होते हैं, ये हमें हेरिड हेरिडिटी से प्राप्त होते हैं। एक जैसे हमने पहले डिस्कस किया था कि एक साइकोलॉजिस्ट हैं जिनका नाम है जे बी वॉटसन, उन्होंने तो ये तक भी कहा है कि एक बच्चे में आ, एक बच्चा जो है तीन इमोशंस के साथ पैदा होता है। वो तीन इमोशंस कौन कौन से हैं, फियर, एंगर और लव। मतलब फियर मतलब भय, एंगर मतलब क्रोध और लव मतलब स्नेह। बच्चा जो है, जे बी वॉटसन कहते हैं कि एक बच्चा आ, तीन तीन इमोशंस के साथ पैदा होता है। आ, वो कौन कौन से हैं, लव, एंगर और फियर। बात कर लेते हैं हेरिडिटी में रेस भी शामिल है। रेस मतलब एक तरीके से जाति। जाति का ये मतलब नहीं कि ब्राह्मण वैश्य शूद्र, नहीं, आ, एक तरीके से बोल बोल सकते हैं कि जो इंडियन का बच्चा है वो इंडियन ही क्यों पैदा होता है, ये ये रिजल्ट है किस चीज़ का, हेरिडिटी का रिजल्ट है। और एक नाइजीरियन मतलब वेस्ट इंडीज़ का बच्चा वेस्ट इंडीज़ ही क्यों पैदा होता है, आ, तो वो किसका रिजल्ट है, वो एक हेरिडिटी का ही रिजल्ट है। This is this is the result of heredity because.
एक तरीके से बोल सकते हैं जब एक अंग्रेज़ों का बच्चा अंग्रेज़ों का अंग्रेज़ जैसा पैदा होना, वो क्या है, एक तरीके से रेस है। हेरिडिटी के गुण जो है एक एक बच्चे में ट्रांसफ़र हो जाते हैं अपने माँ बाप से। तो ये क्या है, ये हेरिडिटी है। इंटरनल स्ट्रक्चर, इंटरनल स्ट्रक्चर की बात करें तो जैसे एक मनुष्य का, एक मनुष्य से जब अपने बच्चे में ट्रांसफ़र होते हैं उस हेरिडिटी वाले गुण, वो क्या है, मनुष्य ही पैदा करते हैं। बट एक बात करें जानवर की, तो जानवर का जो इंटरनल स्ट्रक्चर होगा, जब उसके बच्चे पैदा होंगे तो उसका भी जो इंटरनल स्ट्रक्चर होगा वो भी एक जानवर की तरह ही होगा। मतलब बॉडी का जो इंटरनल स्ट्रक्चर होगा वो जानवर की तरह होगा, और एक इंसान का जो बॉडी का इंटरनल स्ट्रक्चर होगा वो भी एक, वो एक इंसान की तरह होगा। ये किसका परिणाम है? ये है हेरिडिटी का। मतलब जो ये जो सभी गुण हैं हमें हेरिडिटी से प्राप्त होते हैं, हमारी आनुवंशिकता से प्राप्त होते हैं। ठीक, हेरिडिटी जो है, the I Q affected by heredity, जो एक बच्चे का जो इंटेलिजेंस कोशेंट है, मतलब बुद्धि लब्धि जो है एक तरीके से बच्चे की, वो हेरिडिटी से ही काफ़ी हद तक प्रभावित होती है। क्या आई क्यू को जो हम आगे पढ़ने वाले हैं। ठीक, आ, बात कर लेते हैं आगे फिजिकल स्ट्रक्चर की। Physical structure, it includes height, weight, physique which influence child child's growth and development. Physical structure में क्या क्या शामिल है? एक बच्चे की हाइट, उसका वेट, उसकी फिजिक क्या है, ये सभी चीज़ें क्या है एक तरीके से फिजिकल स्ट्रक्चर में शामिल है, जो एक बच्चे के ग्रोथ को और डेवलपमेंट को प्रभावित करते हैं। हाइट, एक बच्चे की हाइट का होना, ये हाइट जो है क्या है, फिजिकल स्ट्रक्चर है, किससे रिलेट है, हेरिडिटी से। बात कर लेते हैं वेट की और फिजिकल स्ट्रक्चर की। फिजिक मतलब जो चीज़ें एक व्यक्ति में, एक बच्चे में दिख रही हैं आपको, ये सभी क्या है, ये फिजिकल स्ट्रक्चर है, और ये किससे रिलेट करती है, हेरिडिटी का ही पार्ट है। ठीक, sex difference, it influence physical and mental development. ये जो है एक बच्चे के सेक्स डिफरेंस मतलब एक बच्चे के फिजिकल और मेंटल डेवलपमेंट का ही, मेंटल डेवलपमेंट को प्रभावित करती है। Physical growth of girls is faster than boys. ऐसा कहा जाता है कि जो गर्ल्स की जो ग्रोथ है, गर्ल्स की जो फिजिकल ग्रोथ है वो बॉयज़ से ज़्यादा तेज़ हो जाती है, मतलब बॉयज़ के मुकाबले ज़्यादा तेज़ हो जाती है। बच्चे मतलब गर्ल्स की जो ग्रोथ है, फिजिकल ग्रोथ, वो बॉयज़ से पहले हो जाती है। The mental development of girls is faster than boys. ऐसा भी कहा जाता है कि जो आ, जो मानसिक विकास है गर्ल्स का वो बॉयज़ से फास्टर हो जाता है। ठीक, बात कर लेते हैं इमोशंस की। Emotions, a child with negative emotions like fear, anger, jealousy E T C is adversely affected in aspect of development. Emotions, अगर एक बच्चे में अगर नेगेटिव इमोशंस हैं लाइक फियर, एंगर, जेलसी, इससे क्या होगा, एक बच्चे का जो विकास है वो प्रभावित होगा, उस पर अच्छा प्रभाव नहीं पड़ेगा इन चीज़ों का। और वो क्या है, ये, ये एक तरीके से नेगेटिव डेवलपमेंट का, नेगेटिव डेवलपमेंट, डेवलपमेंट को प्रभावित करेगा।
बच्चा क्या है एक तरीके से नेगेटिव होता चला जाएगा और उसके इमोशंस को प्रभावित करेगा ये सभी चीज़ें। तो क्या है ये जो a child with negative emotions like fear, anger, jealousy is adversely affected in aspect of development. ये सभी चीज़ें जो हैं, जो नेगेटिव इमोशंस हैं, एक बच्चे के विकास को प्रभावित करते हैं। इसलिए एक बच्चे में जो इमोशंस है वो एक तरीके से पॉजिटिव होने चाहिए, नेगेटिव होने ही नहीं चाहिए। यहाँ पर दिया है जैसे जे बी वॉटसन, वॉटसन कहते हैं कि एक बच्चा जो है तीन इमोशंस के साथ पैदा होता है, वो कौन कौन से, फियर, एंगर, लव, जो, जो हमने पहले डिस्कस कर लिए हैं। बात कर लेते हैं यहाँ पर रेस की, मतलब जाति की। According to anthropology children of different races differ in their development. कहने का मतलब यहाँ पर यही है कि जो डिफरेंट डिफरेंट रेसेस के जो बच्चे होते हैं वो डिफरेंट ही होते हैं, मतलब उसी के बेस पर पैदा होते हैं। जैसे मैंने बताया कि एक इंसान का बच्चा इंसान ही पैदा, पैदा होता है, वो किस चीज़ का परिणाम है, वो रेस का परिणाम है, मतलब एक जाति का परिणाम है। जानवर का बच्चा जानवर ही पैदा क्यों होता है, वो एक रेस की वजह से होता है, ठीक है। ये एक हेरिडिटी का गुण है, हेरिडिटी के गुण है जो, जो मानव का बच्चा मानव पैदा होता है और एक जानवर का बच्चा जानवर ही पैदा होता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर कहा गया है कि African children gain maturity earlier than white children. यहाँ पर कहा गया है कि जो अफ्रीकन बच्चे होते हैं, जो नाइजीरियन बच्चे होते हैं, वो उनमें जो है मैच्योरिटी, मैच्योरिटी आ जाती है किससे पहले, वाइट चिल्ड्रन, मतलब जो सफ़ेद बच्चे होते हैं, आ, कहने का मतलब कि जो गोरे लोग होते हैं उनसे पहले जो मैच्योरिटी है वो नाइजीरियन, नाइजीरियन चिल्ड्रन में आ जाती है, ठीक। तो ये रेस है, आ, मतलब जानवर का बच्चा जानवर ही पैदा होना और एक इंसान का बच्चा इंसान ही पैदा होना क्या है, एक तरीके से रेस का परिणाम है, ठीक, एक जाति का परिणाम है। यहाँ पर जाति का मतलब ये नहीं है कि कोई ब्राह्मण वैश्य शूद्र है, वो अलग ही मैटर है उनका, ठीक। अब बात कर लेते हैं इंटरनल स्ट्रक्चर की। इंटरनल स्ट्रक्चर मतलब नर्वस सिस्टम, इसमें क्या क्या शामिल है, हमारा नर्वस सिस्टम, हमारा बोन स्ट्रक्चर, हमारा ब्रेन का स्ट्रक्चर, ग्लैंड्स, लीवर, हार्ट, ये सभी क्या है, ये सभी जो चीज़ें हैं ये किसमें शामिल है, ये इंटरनल स्ट्रक्चर में शामिल है, हमारी आंतरिक संरचना में शामिल है। All the internal organs are responsible for physical and mental development. ये सभी जो हमारे इंटरनल ऑर्गन्स हैं, अगर ये सही होंगे, ये, ये परफेक्ट वे में होंगे, तो ये क्या होंगे, आ, ये सभी जो चीज़ें हैं हमारे फिजिकल और मेंटल डेवलपमेंट को प्रभावित करेंगे, ठीक है। इनका जो विकास है अगर अच्छा है तो एक बच्चे के विकास का, फिजिक, चाहे वो फिजिकल हो, कॉग्निटिव हो, सोशल हो, इमोशनल हो, उसमें जो है एक तरीके से ये एक भागीदारी निभाएंगे। ये सभी चीज़ें जो हमारा इंटरनल स्ट्रक्चर, हमारा नर्वस सिस्टम हो गया, बोन स्ट्रक्चर हो गया, ठीक, ये सभी जो चीज़ें हैं इंटरनल स्ट्रक्चर की, ये सभी इफेक्ट करती हैं एक बच्चे के फिजिकल और मेंटल डेवलपमेंट को, ठीक। चलिए आगे चलते हैं। आगे है हमारा इन्वायरमेंट। इन्वायरमेंट में क्या क्या चीज़ें शामिल है, हमारी बेसिक एमिनिटीज़, मतलब जो बेसिक नीड्स हैं, जो हमारी आधारभूत सुविधाएं हैं, ठीक, society and culture, family background, disease and injury, school और एजुकेशन, ये सभी चीज़ें क्या हैं, ये हमारे आसपास की चीज़ें हैं। मतलब जो चीज़ें बच्चे को हेरिडिटी से नहीं मिलती वो एनवायरनमेंट से मिलती है। जैसे बेसिक एमिनिटीज़, आधारभूत सुविधाएँ जैसे रोटी, कपड़ा, मकान, ये सभी क्या है, ये सभी चीज़ें क्या है, ये हैं आधारभूत सुविधाएँ। मतलब बच्चा क्या है, ये अपने एनवायरनमेंट से, एनवायरनमेंट से इनको गेट करता है, मतलब पाता है। सभी चीज़ें ये जो हमारी आधारभूत सुविधा है कहाँ से लेता है बच्चा, एनवायरनमेंट से अडप्ट, मतलब अडॉप्ट करता है। सोसाइटी एंड कल्चर, ये जो सोसाइटी है एक बच्चे का, वो किस तरीके की सोसाइटी में रह रहा है, उस वो किस तरीके के कल्चर को फॉलो कर रहा है, तो ये सभी चीज़ें क्या हैं, ये है एनवायरनमेंट में शामिल। फैमिली का बैकग्राउंड, वो किस तरीके की फैमिली से आता है, लोअर मिडल, लोअर मिडल या फिर बोल सकते हैं एक तरीके से कि आ, अंग्रेज़ों की फैमिली से है या फिर इंडियन की फैमिली से, तो ये क्या सभी चीज़ क्या है, ये इन्वायरमेंट में हमारे में शामिल है। डिसीज़ और इंजरी, ये जो डिसीज़ है कुछ हद तक जो आ, कुछ डिसीज़ तो हमारे हेरिडिटी के थ्रू भी ट्रांसफ़र होती हैं, बट जो आ, ये जो न्यू डिसीज़ होती हैं, कभी कभी ऐसा होता है कि जो हमारे एनवायरनमेंट से भी हमें डिसीज़ को आ, जो बीमारी होती हैं वो हमें उनका सामना करना पड़ जाता है। इंजरीज वगैरह ये सभी क्या है, ये हमारे एनवायरनमेंट में शामिल है। स्कूल और एजुकेशन भी हमारे एनवायरनमेंट में ही शामिल है। तो ये सभी चीज़ें जो हैं आज एक बच्चे का एनवायरनमेंट जिसमें ये सभी चीज़ें शामिल हैं, basic amenity, society and culture, family background, disease and injury, school और एजुकेशन, ये सभी एनवायरनमेंट में शामिल है। और ये जो सभी चीज़ें हैं एक बच्चे के विकास को प्रभावित करती हैं, चाहे वो फिजिकल डेवलपमेंट हो या फिर सोशल डेवलपमेंट हो, cognitive development हो, इमोशनल डेवलपमेंट हो, इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट हो, ये सभी चीज़ें जो है प्रभावित करती हैं क्या आ, एक बच्चे के एनवायरनमेंट को, एक बच्चे के विकास को। ठीक है। बेसिक एमिनिटीज़, बेसिक फैसिलिटीज़ मतलब जैसे food, water, shelter, clothing, nutrition, ये सभी चीज़ें क्या है, हमारी बेसिक फैसिलिटीज़ हैं। ये सभी जो है हमारी आधारभूत नीड है, एक तरीके से बेसिक नीड है। जैसे आ, खाना हो गया, पानी हो गया, एक तरीके रहने के लिए घर हो गया, पहनने के लिए कपड़े हो गए, खाने के लिए चीज़ें हो गई, ये सभी क्या है, ये सभी चीज़ें जो है हमारी एक तरीके से बेसिक नीड है। अगर एक बच्चे में lack of these affects childdevelopment, एक बच्चे के अगर एक बच्चे को अगर इन्हीं चीज़ों की कमी होगी तो उस बच्चे का जो विकास है क्या होगा, वो अच्छे से नहीं हो पाएगा। एक बच-, उस बच्चे का जो विकास है वो उस तरीके से नहीं हो पाएगा जिस तरीके से होना चाहिए। ठीक, society and culture, society and culture की बात करें तो जिसमें सोशल कल्चर, रिचुअल्स और वैल्यूज़, मतलब किस तरीके का माहौल है वहाँ पर, सोसाइटी का जो माहौल है वो किस तरीके का है। अगर चोर, आ, चोरों वाली सोसाइटी है तो वो बच्चा क्या है, वो चोरों का ही उस पर इम्पैक्ट पड़ेगा। अगर एक तरीके से एक, आ, बोल सकते हैं कि एक बहुत ही डिसिप्लिन्ड अगर सोसाइटी है तो वहाँ पर क्या होगा, एक बच्चे में बहुत ही आ, सही से एक अच्छा डिसिप्लिन बना रहेगा और एक बच्चा जो है, बच्चे का जो विकास है वो अच्छे से हो पाएगा। The decides the speed and aspect of childdevelopment, ये सभी चीज़ें क्या है, एक बच्चे के विकास का, विकास के हर पहलू को प्रभावित करती है, उसकी स्पीड को बताती है, मतलब उसकी गति को, गति, गति को बताती है, मतलब गति को भी डिसाइड करती है, मतलब उस बच्चे का जो विकास है किस गति से होगा। अगर वो अच्छी सोसाइटी में है, अच्छे कल्चर्स, अच्छे रिचुअल्स को फॉलो कर रहा है तो उसका जो विकास है वो अच्छी स्पीड में होगा। अगर उसका जो सोसाइटी है वो अगर अच्छा नहीं है तो उसका जो विकास है एक तरीके से अवरुद्ध हो जाएगा, एक तरीके से रुक जाएगा। ठीक, बात कर लेते हैं फैमिली बैकग्राउंड की। Child mature, child naturally adopts the habits and customs values of his family members. बच्चा क्या करता है, फैमिली बैकग्राउंड मतलब उसका जो फैमिली का जो बैकग्राउंड है वो किस तरीके का है, ये सभी क्या है, ये एनवायरनमेंट में ही शामिल है। आ, किस तरीके का बैकग्राउंड है उसका फैमिली का, ये जो सब, ये जो सभी चीज़ें हैं फैमिली की, आ, बच्चा क्या करता है उन हॉबिट, उन हैबिट्स को जो एक फैमिली मेम्बर में होती हैं उनको क्या है, बच्चा उन्हीं से तो अडॉप्ट करेगा। जो स्टार्टिंग में जो बच्चे के जो केयर गिवर्स होते हैं वो उनसे ही चीज़ों को सीखता है। तो ये सभी चीज़ें जो हैं बहुत मैटर करती हैं एक बच्चे के विकास में, आ, चाहे बच्चे की फैमिली हो, चाहे फिर आ, आ, आसपास का माहौल हो, नेबरहुड हो, उसके पड़ोसी आस पड़ोस के लोग हों, और या फिर स्कूल हो, टीचर हो, इस इन सभी का है, इन सभी जो है, इन सभी चीज़ों का क्या है, एक बच्चे पर बहुत ही बहुत प्रभाव पड़ता है। और for example, if the child's family is discriminating, she और he might adopt that discriminatory behaviour. मानकर चलिए अगर एक बच्चे की जो फैमिली में एक भेदभाव वाली, भेदभाव वाली, एक बच्चे, एक बच्चे की फैमिली में अगर भेदभाव वाली क्षमता है, मतलब एक भेदभाव वाला गुण है, तो उस बच्चे में ये जो सभी चीज़ें हैं डिस्क्रिमिनेटरी वाली, मतलब भेदभाव करने की जो, आ, एक भेदभाव करने की जो चीज़ें हैं, ये सभी चीज़ें जो है एक बच्चे में भी ट्रांसफ़र होगी, क्योंकि वो उन्हीं लोगों में पला बड़ा है जो भेदभाव करते हैं। तो क्या है, आ, एक बच्चे में भी ये सभी चीज़ें जो हैं एक तरीके से समा जाएंगी और उनको भी, उनको ही फॉलो करने लगेगा एक बच्चा। ठीक, बात कर लेते हैं डिसीज़ एंड इंजरी को। Malfunctioning of nervous system because of injury और disease can result into learning disability. Malfunctioning of nervous system because of injury और disease can result into learning disability. मतलब अगर एक बच्चे का जो नर्वस सिस्टम है अगर वो अच्छा नहीं है आ, किसी डिसीज़ की वजह से, किसी इंजरी की वजह से, तो उस बच्चे की जो सीखने की क्षमता है उसका जो रिजल्ट होगा वो अच्छा नहीं होगा। अगर उसका नर्वस सिस्टम ठीक है, उसका बोन स्ट्रक्चर ठीक है, उसका जो उसे कोई डिसीज़ नहीं है, उसे कोई इंजरी नहीं है, तो एक उस बच्चे का जो विकास है वो अच्छे से हो पाएगा। ठीक, तो ये सभी चीज़ें जो है मैटर करती हैं बच्चे के विकास में। बात कर लेते हैं स्कूल और एजुकेशन के। Defective curriculum, improper teaching method, lack of co curriculum activities, lack of proper discipline. School education की बात करें तो अगर एक बच्चे को एक ऐसा करिकुलम दिया जा रहा है, एक ऐसा, अ, एक ऐसी पाठ्यचर्या दी जा रही है जिसमें बच्चा जो है अच्छे से, अ, पढ़ नहीं पा रहा है, अच्छे से अपने आप को एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा है, अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाया, कर पा रहा है, तो उसमें क्या है बच्चे का जो विकास होगा वो रुक जाएगा, मतलब अच्छे से नहीं हो पाएगा अगर एक उस बच्चे को डिफेक्टिव करिकुलम में रहकर पढ़ाया जा रहा है। उसको इम्प्रॉपर टीचिंग मेथड, अगर उसके साथ जो टीचिंग, अ, मेथड्स को फॉलो किया जा रहा है वो इम्प्रॉपर है, मतलब अच्छी नहीं है, जो मतलब उस बच्चे की नीड के अकॉर्डिंग नहीं है। ठीक है, तो ये सभी चीज़ें भी मैटर करती हैं, चाहे वो टीचिंग मेथड हो, एक टीचर का एक टीचर का पढ़ाने का तरीका हो, या टीचर ही खुद क्यों ना हो, और स्कूल का जो एनवायरनमेंट है वो सभी चीज़ें भी क्या है, एक बच्चे के विकास को प्रभावित करेंगी। The lack of co curriculum activities, जो हमारे जो करिकुलम में कुछ एक्टिविटीज़ होती हैं, जैसे आ, रख देते हैं कि प्रतियोगिता, स्कूल में कुछ प्रतियोगिता रख दी जाती हैं, जैसे चाहे वो रनिंग की हो या फिर चेस प्लेइंग की हो, मतलब चेस चेस गेम की हो, या फिर अदर कोई एक्टिविटीज़ जो है अगर उनको फॉलो किया जाए तो एक उस बच्चे का जो विकास है जिस तरफ रुख करेगा वो उस तरफ एक बच्चे को लिया ले जाया जा सकता है। ठीक, अगर एक बच्चे को अगर इन को करिकुलम एक्टिविटी से अगर जोड़ा जाए तो उसका जो विकास है वो अच्छे से हो पाएगा। ठीक, लैक ऑफ प्रॉपर डिसिप्लिन, अगर एक स्कूल में, अगर एक फैमिली में, अगर उसके आसपास के माहौल में अगर एक डिसिप्लिन नहीं है, इनडिसिप्लिन है, तो एक बच्चे का जो विकास है उससे भी कुछ हद तक प्रभावित होगा। तो उसका जो प्रभाव ये होगा कि बच्चे का जो बच्चे में जो है डिसिप्लिन नहीं आएगा और वो आ, उन चीज़ों को फॉलो नहीं कर पाएगा, उन चीज़ों को अडॉप्ट नहीं कर पाएगा जो उसे करनी चाहिए, जो उसके विकास में बहुत ही महत्वपूर्ण है। आ, तो एक बच्चे को प्रॉपर डिसिप्लिन प्रोवाइड कराया जाना चाहिए, चाहे वो फैमिली से जुड़ा हुआ हो, चाहे एक चाहे वो स्कूल से जुड़ा हुआ हो, या फिर आसपास का जो माहौल है वो उससे जुड़ा हुआ हो। तो एक बच्चा जो है डिसिप्लिन में तभी रह सकेगा तब जब ये चीज़ें, चाहे वो स्कूल हो, फैमिली हो, उसका नेबरहुड हो, वो सभी चीज़ें जो है एक तरीके से अच्छी होंगी, तो तभी जो है एक बच्चा जो है उसका विकास अच्छे से हो पाएगा। ठीक, तो आ, आ, तो गाइस हमने ये जो सभी चीज़ें हैं हमने आज आज पढ़ी पढ़ी हैं, आ, वो किस वो क्या क्या है, वो है factors affecting stages of development, जिसमें टू टू मेन कैटेगरीज है, हेरिडिटी और एनवायरनमेंट, इनको जाना है। नेचर वर्सेस डिबेट को, नेचर वर्सेस नर्चर डिबेट को जाना है। नेचर क्या है, नर्चर क्या है, मतलब हेरिडिटी क्या है, आ, हमारा एनवायरनमेंट क्या है, इसके बारे में हमने चर्चा की है। हेरिडिटी के बारे में जो उसके जो एस्पेक्ट्स हैं उनको डिटेल में समझाया जाए, फिजिकल स्ट्रक्चर हो, सेक्स डिफरेंस हो, इमोशंस हो, रेस हो, इंटरनल स्ट्रक्चर हो, ठीक, ये सभी चीज़ जो है हमने डिटेल में समझी है। ठीक, इंटरनल स्ट्रक्चर में जैसे हमने nervous system, bone structure, brain structure, glands, liver, ये सभी जो चीज़ें हैं इनको डिटेल में जाना है। बात कर लेते हैं एनवायरनमेंट की। यहाँ पर एनवायरनमेंट में भी हमने basic needs, society and culture, family background, disease और इंजरी, स्कूल एजुकेशन, इनको हमने अच्छे से डिस्कस किया है। आ, तो गाइस यही थी हमारी आज की वीडियो। अगर आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। आ, अगर कोई सुझाव है तो आप अपने आप जो है आप, आप कमेंट करके इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। और हम जो है एक सीरीज़ लाने वाले हैं pedagogy की जो प्रैक्टिस सेट है उसको हम डिटेल में करेंगे, एक एक क्वेश्चन का पोस्टमार्टम करेंगे। आप उन वीडियोस को भी देख सकते हैं और जो हमारी पहली बनाई हुई जो वीडियोस हैं इसी बुक पर, pedagogy से रिलेटेड जो बुक है ये himanshi mam की क्लास नोट्स की, इसके बारे में भी आप जो है देख सकते हैं। जो हमारी पहली वीडियोस बनी हुई हैं किस किस से रिलेटेड है वो साइकोलॉजी वाली, इन्फ्लुएंस ऑफ हेरिडिटी और एनवायरनमेंट, इनको आप देख सकते हैं। तो गाइस यही थी हमारे इसकी वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो चलिए, thanks and thanks for watching.